अस्लाम आलेकम स््टूडेंट मैं आपकी उर्दू की टीचर और उमीद करती हूं आप सब खायरित से होंगे हम अपना उर्दू का लेक्चर नरफ ज projection 2 का मैंने आपको बताया था के नांत है और नार की हमने बुक्रेडिंग की थी उसका मरकिजी ख्याल किया था अमीद करती हूँ कि आपने उसका मरकिजी ख्याल अपनी कौपी पे नीट किया होगा अप चलते हैं इसके मश्की सवालाद की तरफ मश्की सवालाद जो हैं सवालाद के मुक्तसिर जवाब आपने देने हैं ये जवाब आप अपनी कौपी पे नीट करेंगे इसके इलावा सवाल नमबर दो है जो आप बुक पे करेंगे और सवाल नमबर 3 है ये भी आप अपनी भुक पे करेंगे इसके इलावा सवाल नमबर 4 है जो के आप अपनी कॉपी पे đến मिएड करेंगे और अपने टीचर्स को चेक करवाेंगे जी तो चलते हैं हम सवालात के मुकत्रजवाब की तरफ इसमें सबसे पहला है अलिफ है रहमत किस नबी का लकब है जी दूसरा सवाल है यतीमो का वाली किस को कहा गया है जीम है हिरा से क्या मुराद है दाल है मिस्खाम को कुंदन बनाने का क्या मतलब है आखरी है अरब पर क्या चीज चाही हुई थी जी आपने वुक्रेटिंग की आप किसके जवाब पता हैं और इसके इलावा आपको सफीना उर्दू में इसके आंसर मिल जाएंगे अब हम चलते हैं ये आप अपने कुशन आंसर जो हैं आप अपनी कॉपी पे नीट करेंगे अब हम चलते हैं सवाल नमबर दो की तरफ जो आप अपनी बुक पे ही करेंगे सवाल नमबर दो है मुनासिब लफास की मदद से मिसरे मुकमल करें अलिफ है रहा डरना डैश को मोजे बिलाका जवाब है इसका बेडे बे है मिस्खाम को जिसने डैश बनाया इसका जवाब है कंदन जीम है और एक डैश साथ लाया नुस्खह कीमिया डाल है कबाईल को डैश करने वाला इसका जवाब है शेरो शिकर हे है डैश के दिल में घर करने वाला इसका जवाब है बद अन्देश जी ये आप अपनी कौपी पे बुक पे ही नीट करेंगे इसके इलावा है सवाल नमबर तीन नाथ के मतन के मताबिक दरुस जवाब की निशान दही करें जी ये भी आप अपनी बुक पे ही नीट करेंगे अलिफ है बेड़े को किसका डर ना रहा आप्शन्स हैं तुफाँ का, मोजे बिला का, दुश्मनों का इसका जवाब है जी मोजे बिला का बे है अरब पर कब से जहल चाया हुआ था आप्शन्स हैं महीनों से, बरसों से, सब्दियों से, कर्नों से इसका जवाब है जी कर्नों से जीम है रसूल पाक ﷺ मुसीबत ने किस के काम आए इसकी आप्शन्स हैं अपनों के गैरों के मक्का वालों के मदीना वालों के इसका जवाब है गैरों के आखरी है नभी करीम ﷺ किस से दर गुजर करने वाले हैं options हैं गुनेगार से, सियाकार से, खताकार से, बदकार से तो इसका सही जवाब है जी खताकार से जी ये आपका सवाल नमबर 3 है जो के आप अपनी बुक परी टिक लगाएंगे जो सही जवाब है उस पे आप टिक लगाएंगे और अब हम चलते हैं सवाल नमबर चार की तरह सवाल नमबर चार में है आपने इलफास महावरात को अपने जुमलों में इस्तमाल करना है ये आप अपनी कॉपी पे नीट करेंगे सवाल नमबर एक है सवालात के मुक्तसिर जवाब दें ये आप अपनी कॉपी पे नीट करेंगे और सवाल नमबर दो है सवाल नमबर चार है दरच जेल इलफास के जुमले अपनी कॉपी पे लिखने हैं सबसे पहला है गम काना, दूसरा है मुराद बरलाना, तीसरा है दर गुरजर करना, चोफ़ा है जेरो जपर करना, पांचवा है काया पलटना और आखरी है शैरो शकर करना जी ये आपका कौपी वक का काम है सवाल नमबर एक और सवाल नमबर चार आपका कौपी वक का काम है और सवाल नमबर दो और सवाल नमबर तीन आपका बुक वक का काम है उमीद करती हूँ कि आप सब अपना काम नीट ली करेंगे और नीट करके अपने टीचर्स को चेक करवाएंगे